हेलो एवरीवन, नमस्कार, मैं रक्षित गुर्जर स्वागत करता हूं आप सभी का Akshvaat के यूट्यूब चैनल पर। सो आज की वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे LETTER TO THE EDITOR के क्वेश्चन को। इससे पहले वाली वीडियो में भी हमने कई टाइप्स के LETTER TO THE EDITOR के क्वेश्चंस को समझा है। सो आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो है ENROACHMENT OF PAVEMENT IN NEHRU NAGAR, यानी कि नेहरू नगर का जो एरिया है वहां पर जो पेवमेंट होती है, पेवमेंट का मतलब होता है सड़क की जो पटड़ियां होती है उसमें बहुत ज्यादा अतिक्रमण है, यानी कि बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ रहती है। सो उससे रिलेटेड हमें लेटर लिखना होगा एडिटर को। तो सबसे पहले क्वेश्चन समझते हैं, उसके बाद लेटर को कैसे लिखा जाता है और क्या क्या इस लेटर में लिखना होगा उसको हम समझेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे। यू आर अंकित और Ankita of 10 Nehru Nagar Ahmedabad. The 60 foot wide main road in Nehru Nagar market remains congested throughout the day. इसमें बताया गया है, आपका सबसे ऊपर नाम मेंशन किया हुआ है कि आपका नाम अंकित है, अगर कोई लड़की है तो अंकिता लिखेगी। उसके बाद में आपका एड्रेस दिया हुआ है। फिर ये बताया गया है जो 60 फुट वाइड मेन रोड है नेहरू नगर में वो कंजेस्टेड रहता है, यानी कि उसमें बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ रहती है। और throughout the day because of massive ENROACHMENT on both sides of the road causing a lot of inconvenience to pedestrian. और सड़क की पटरी पर इतना ज्यादा जाम रहने की वजह से जो आने जाने वाले पैदल यात्री होते हैं उनको बहुत ज्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। Write a LETTER TO THE EDITOR of National Daily requesting him to highlight the problem. अब आपको लेटर लिखना है एडिटर को और आपको उनको इस प्रॉब्लम से रिलेटेड उनका ध्यान आकर्षित कराना है कंसर्न अथॉरिटीज का इस प्रॉब्लम के लिए। तो सबसे पहले ऊपर आता है खुद का एड्रेस। तो हम यहाँ पर जो एड्रेस क्वेश्चन में दिया हुआ उसको लिखेंगे 10 नेहरू नगर अहमदाबाद। फिर एक लाइन छोड़ के लिखते हैं डेट, जिस दिन लेटर लिखा जाता है उस दिन की डेट यहाँ पर लिखी जाएगी, तो डेट हम लिख देंगे। उसके नीचे एक लाइन छोड़ के लिखा जाता है रिसीवर्स का एड्रेस। रिसीवर वो पर्सन होता है जो जिसके लिए लेटर लिखा जाता है वो रिसीवर होता है, जो लेटर को लेता है वो रिसीवर होता है, जो लेटर को लिखता है वो सेंडर होता है। तो हम सेंडर होंगे और रिसीवर होंगे एडिटर। सो एक लाइन छोड़ के लिखेंगे द एडिटर। फिर उसके बाद में national daily newspaper, national daily newspaper के कुछ एग्जाम्पल है जैसे द हिंदू, द हिंदुस्तान टाइम्स और इंडियन एक्सप्रेस, ये नेशनल डेली के न्यूज़पेपर है। तो इनमें से हम कोई भी नाम लिख सकते हैं। तो क्वेश्चन में हमने लिखा है द हिंदू न्यूज़पेपर। फिर उसके बाद में लिखते हैं एड्रेस दिल्ली। फिर एक लाइन छोड़ के लिखा जाता है सैल्यूटेशन, यानी कि रिस्पेक्टेड सर या रिस्पेक्टेड मैम, ये हम लिखेंगे। फिर एक लाइन छोड़ के लिखा जाता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब होता है विषय, यानी कि हम लेटर लिख क्यों रहे हैं उसको एक शॉर्ट फॉर्म में हम यहाँ पर लिख देते हैं, यानी उसका जो मेन आइडिया होता है वो एक लाइन में हम सब्जेक्ट में लिख देंगे। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन में देखेंगे ENROACHMENT है रोड के ऊपर, तो हमने लिख दिया ENROACHMENT OF PAVEMENT IN NEHRU NAGAR, यानी कि नेहरू नगर में जो सड़क की पटड़ियां हैं उसमें बहुत ज्यादा अतिक्रमण है, यानी कि उसमें बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ है, जिसकी वजह से लोगों को दिक्कत होती है। तो जब हमारा सब्जेक्ट एक लाइन का कंप्लीट हो जाता है, फिर उसके बाद में हमारी मेन बॉडी आती है लेटर की। मेन बॉडी जो लेटर की होती है उसमें तीन पैराग्राफ्स आते हैं। नंबर वन पैराग्राफ होता है जिसमें हम इंट्रोडक्शन देते हैं प्रॉब्लम का। सेकंड पैराग्राफ होता है जिसमें हम प्रॉब्लम को अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं और थर्ड पैराग्राफ होता है जिसमें हम कंक्लूजन देते हैं या फिर कोई सजेशन अपनी तरफ से दे सकते हैं कंसर्न अथॉरिटीज को। तो सबसे पहले जो पहला पैराग्राफ है उसमें हम लिखेंगे through the columns of your esteemed newspaper, यानी कि आपके एस्टीम्ड न्यूज़पेपर के कॉलम के माध्यम से I would like to draw the attention of, और मैं अटेंशन आकर्षित करना चाहता हूं किसकी, the authorities concern to the encroachment of pavement in Nehru Nagar area. So इस वाली लाइन में ये बताया गया है कि आपके न्यूज़पेपर के माध्यम से मैं कंसर्न अथॉरिटीज का ध्यान इस प्रॉब्लम की तरफ आकर्षित करना चाहता हूं। और यहाँ पर हमने प्रॉब्लम लिख दी है कि एनरोचमेंट of pavement in Nehru Nagar area, कि जो सड़क की पटरियों पर अतिक्रमण होता है नेहरू नगर के एरिया में, तो उसके रिलेटेड मैं ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं किसका, कंसर्न अथॉरिटीज का। तो यहाँ पर हमारा पहले पैराग्राफ कंप्लीट हो जाता है जिसमें हम इंट्रोडक्शन दे देते हैं प्रॉब्लम का कि हम लेटर लिख क्यों रहे हैं। फिर हमारा सेकंड पैराग्राफ आता है जिसको हम एक लाइन छोड़ के लिखते हैं, cabs vans are parked on the main road. जो कैब्स होती है, वैन्स होती है, उनको सड़क पर पार्क ऐसे ही कर दिया जाता है। This has become the biggest nuisance to the residents, और इसकी वजह से जो आने जाने वाले लोग होते हैं उनको बहुत ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है, यानी कि उनके लिए एक बहुत बड़ी बाधा है। They can not take out their vehicles due to vehicles parked on both sides. और जब एक रोड पर दोनों तरफ कोई गाड़ी खड़ी होती है तो जो रेजिडेंट्स होते हैं वो अपनी कार को निकाल नहीं पाते बाहर, क्योंकि अगर यहाँ पर कार और यहाँ पर कार है तो जो रेजिडेंट्स होते हैं उनको अपनी कार निकालने में और घर के अंदर ले जाने में बहुत ज्यादा कठिनाई का सामना करना पड़ता है। तो सेकंड पैराग्राफ में हमने प्रॉब्लम को अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। फर्स्ट पैराग्राफ में हमने इंट्रोडक्शन दिया था, सेकंड पैराग्राफ में हमने एक्सप्लेन करा है प्रॉब्लम को, और फिर एक लाइन छोड़ के हमारा थर्ड पैराग्राफ आता है जिसमें हम सजेशन दे सकते हैं कंसर्न अथॉरिटीज को। The situation is worsening day by day, जो सिचुएशन है वो दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है, यानी कि और भी ज्यादा सिचुएशन खराब होती जा रही है। This needs immediate attention of authorities concern, और ये कंसर्न अथॉरिटीज को इसकी तरफ एक तत्काल में ध्यान देना चाहिए, यानी कि अर्जेंट में इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए और कोई नया कदम उठाना चाहिए जिससे यहाँ के नेहरू नगर के जो एरिया के लोग हैं उनको कठिनाई का सामना नहीं करना पड़े। तो यहाँ पर हमारा जो थर्ड पैराग्राफ है जिसमें हमने कंक्लूजन ये सजेशन हमने दिए तो वो कंप्लीट हो जाता है। इसमें हम एक दो लाइन अपनी तरफ से और लिख सकते हैं कि कंसर्न अथॉरिटीज है उनको जो लोग वहां पर सड़क की पटरियों पर अपनी कार्स को या बाइक्स को पार्क करते हैं उन पे फाइन इम्पोज करना चाहिए, जिसकी वजह से लोगों को जो दिक्कत होती है वो नहीं होगी। तो ये हम यहाँ पर सजेशन और दे सकते हैं, या इसके अलावा कोई और जो सजेशन आपको लगती है वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। जब थर्ड पैराग्राफ हमारा कंप्लीट हो जाता है फिर उसके बाद हमारी मेन बॉडी है वो कंप्लीट हो जाती है लेटर की। फिर सबसे लेफ्ट साइड में सबसे नीचे लिखा जाएगा थैंकिंग you, फिर एक लाइन छोड़ के योर्स फेथफुली और जो नाम क्वेश्चन में गिवन होता है। अगर कोई लड़का वो अंकित लिखेगा, अगर कोई गर्ल इस लेटर को लिखती है तो वो अंकिता मेंशन करेगी क्वेश्चन में। तो यहाँ पर हमारा लेटर हो जाता है कंप्लीट, जिसमें हमने ये बताया है कि NEHRU NAGAR के एरिया में जो PAVEMENT होती है, यानी कि जो सड़क की पटड़ियाँ होती है, उसमें बहुत ज़्यादा ENROACHMENT होती है, यानी कि अतिक्रमण है, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ है और उसकी वजह से जो वहाँ के रेजिडेंट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है और उसके तरफ कंसर्न अथॉरिटीज़ का ध्यान हमने आकर्षित करवा दिया है इस लेटर के माध्यम से। तो ये थी हमारी वीडियो। अब इसी के साथ हम अपनी नेक्स्ट वीडियो से मिलेंगे। तब तक के लिए खुश रहे, स्वस्थ रहे और जुड़े रहे Akshvaat के साथ। जय हिंद, जय भारत।